डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, भारत का पहला सौर मिशन आदित्य एल वन। जल्द ही इसरो सूर्य का अध्ययन करने के लिए अपना पहला सौर मिशन आदित्य एल वन लॉन्च करेगा। आदित्य एल वन अंतरिक्ष यान बेंगलुरु के you are Rao satellite centre यानी यूआरएससी में असेंबल और एकीकृत किया गया है। आदित्य एल वन की बात करें तो इसे सात पेलोड के साथ ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी पीएसएलवी का उपयोग करके लॉन्च किया जाएगा। इसका उद्देश्य सूर्य के कोरोना, सूर्य के प्रकाश मंडल, क्रोमोस्फीयर, सौर उत्सर्जन, सौर हवाएं और ज्वालाएं, कोरोनल मास इजेक्शन का अध्ययन करना व सूर्य की 24 घंटे इमेजिंग करना है। इन सात पेलोड में शामिल है वीईएलसी, सौर पराबैंगनी इमेजिंग टेलीस्कोप यानी एसयूआईटी, सौर निम्न ऊर्जा एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर यानी सोलेक्सिस, आदित्य सौर पवन कण प्रयोग यानी एएसपीईएक्स, उच्च ऊर्जा L one orbiting x ray spectrometer, Aditya के लिए प्लाज्मा विश्लेषक पैकेज और उन्नत त्रिअक्षीय उच्च रेजोल्यूशन डिजिटल मैग्नोमीटर। मिशन को इसरो द्वारा एल वन कक्षा में लॉन्च किया जाएगा, जो पृथ्वी से लगभग एक दशमलव पाँच मिलियन किलोमीटर दूर है। अब बात करें एल वन की तो एल वन लैग्रेंज पॉइंट एक को संदर्भित करता है, जो पृथ्वी सूर्य प्रणाली के कक्षीय तल में पांच बिंदुओं में से एक है। लैग्रेंज पॉइंट्स का आशय अंतरिक्ष में स्थित उन बिंदुओं से होता है जहां दो अंतरिक्ष निकायों जैसे सूर्य और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण आकर्षण और प्रतिकर्षण का क्षेत्र उत्पन्न होता है। लैग्रेंज पॉइंट्स पर एक खगोलीय निकाय जैसे पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का खिंचाव दूसरे निकाय जैसे सूर्य के गुरुत्वाकर्षण के खिंचाव को समाप्त कर देता है। ऐसे ही लैग्रेंज पॉइंट्स पर रखी गई कोई भी चीज पृथ्वी और सूर्य की ओर समान रूप से खिंचेगी और सूर्य के चारों ओर पृथ्वी के साथ घूमेगी।